pandya Store एक दिलचस्प मोड़ और मोड़ दिखाएगा। यह पहले देखा गया था कि सुमन और धारा रिशिता और रावी में सास अधिकारों का आनंद ले रहे थे। हालांकि घर में बड़ी शर्मिंदगी होने के बाद अनीता और प्रफुल्ल परिवार के लिए चीजों को भड़काने और बर्बाद करने की जिम्मेदारी लेते हैं। सुमन फिर रूठ जाती है जहां कोई उसका ध्यान नहीं देता। सुमन इस प्रकार एक कटु निर्णय देती है कि अब से केवल उसके आदेश ही पंड्या हाउस में काम करेंगे। सुमन धारा के सास कर्तव्यों को अस्वीकार करती है और उसे मुक्त करती है क्योंकि वह अपना नया परिवार बनाना चाहती है। चौंकाने वाली बात यह है कि सुमन अपने परिवार के वारिस को जोखिम में नहीं डालना चाहती और इसलिए वह धारा को मुक्त कर देती है और धरा और रिशिता को अल्टीमेटम देती है कि सुमन घर के सारे फैसले लेने वाली है। पहले देखा गया था कि रवि घर से बाहर जा चुका है और पांड्या हाउस में उनकी वापसी की कोई गुंजाइश नहीं है। रवि और शिव दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं, लेकिन उनका अहंकार बीच में आ जाता है और अवांछित गलतफहमी हो जाती है। धारा पैच अप करने की कोशिश करती है, जबकि रावी इस बार शिव के सामने झुकने वाला नहीं है क्योंकि उसे माफी मांगने की जरूरत है। दूसरी तरफ सुमन ने भी एक बड़ा फैसला लिया है कि वह पंड्या घर में प्रधान निर्णय धारक होंगी, न कि धारा। इसलिए धारा नई नकारात्मक हो जाती है, जहां वह चाहती है कि रवि घर में सभी समस्याओं को सुलझाए। धारा ने रिशिता को चेतावनी दी कि वह रावी को घर वापस ले आए, वरना वह अपनी जिंदगी को नरक बना देगी। देखना दिलचस्प होगा कि शो में आगे क्या होता है।